So, welcome back to my video. So, आज हम आपको बताएंगे की Sony HT-S20R Soundbar की Distance कैसे सेट करें और सेटिंग कैसे सेव करें तो सबसे पहले आती है हमारी Soundbar के Left और Right Speaker की Distance Setting जिसे हमें करनी है आपने बैठने के हिसाब से कि हम Soundbar से कितनी दूरी पर बैठते हैं और हाँ एक बात very important आपको रियर स्पीकर की Distance दोनों की 6 पर रखनी है ताकि आपको सराउंड साउंड का पूरा एफेक्ट सुनाई दे सो आते हैं मेन टॉपिक पर की हम जैसे स्पीकर की Distance सेट करते हैं पर सेटिंग सेव नहीं होती तो जब आप स्पीकर Distance सेट करें तो उसे बैक बटन ना दबाए आपको मेन्यू का बटन दबाना है आपकी सेटिंग सेव हो जाएंगी और एक बात और आपको अपना सोनी S20R हमेशा HDMI ARC से कनेक्ट करके चलाना है क्योंकि वहीं आपको 5.1 को सपोर्ट करती है अगर आप AUX केबल से या Bluetooth से चलाते हैं तो आपको केवल 2.1 सुनाई देगा तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना वरना ये होम थेटर आपको सिनेमा वाला इफेक्ट नहीं देगा और एक बात अगर आप इसका night mode on कर देते हैं तो आपकी बेस खराब हो जाएंगी इसलिए हमेशा इसका night mode off रखे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like, comment and subscribe जरूर करें धन्यवाद